हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। SSC CGL 2019 Tier 2 का रिजल्ट फाइनली आउट हो चुका है। ठीक है, रिजल्ट आना था आपका 20 तारीख का, एक दिन पहले ही SSC ने रिजल्ट दे दिया, तो बहुत अच्छे। कट ऑफ देखेंगे अभी, यूआर कैटेगरी की कट ऑफ देखेंगे ना जब लिस्ट थ्री के लिए, ठीक है, हवा उड़ने वाली है, बहुत हाई कट ऑफ गई है। मैंने एक बार एनालिसिस में बताया था इस बार 2019 की कट ऑफ कितनी ज़्यादा हाई जाएगी 2018 से अनरिजर्व कैटेगरी, तो सभी लोगों ने मुझे बहुत कुछ सुनाया भी था, इसलिए वीडियो भी हटानी पड़ गई थी मुझे। लेकिन चलो कोई बात नहीं, वो पुरानी बातें हो गई। अब एक बार देख लेते हैं क्या क्या कट ऑफ गई है। आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ तो फर्स्ट पेज पे तो सारा डिटेल्स ही दे रखी है कि एग्जाम कब कब हुआ था, कितने कितने मिनिमम मार्क्स लाने चाहिए आपको एग्जाम को क्लियर करने के लिए, वो सारी चीज़ें हैं, तो हमारे काम की नहीं है यहाँ पे फिलहाल। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, आपको पता होगा अगर आप टीयर टू क्वालिफाई करते हो तभी आप टीयर थ्री की कॉपीज आपकी वैलिडेट की जाएंगी। अभी मार्क्स नहीं आए हैं, मार्क्स आने वाले टाइम में आएंगे जब टीयर थ्री की कॉपीज वैलिडेट हो जाएंगी, उसके बाद टीयर टू और टीयर थ्री के साथ में मार्क्स आएंगे। तो एक बार सबसे पहले तो लिस्ट वन की कट ऑफ देख लेते हैं। लिस्ट वन में कितने लोग एलिजिबल हैं, क्या कट ऑफ गई है। तो सबसे पहले लिस्ट वन की कट ऑफ होती है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर पोस्ट के लिए, ठीक है, जिसने एओ का एग्जाम दिया था। तो टोटल 2418 कैंडिडेट्स क्वालिफाई कर पाए हैं। यहाँ पे आप देखोगे अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ गई है ये 517 नंबर। और अगर मैं बात करूंगा यहाँ पे, यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी की five four fifty six cut off है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की five zero four cut off है। ये कट ऑफ कितने नंबर में से है? ये 800 नंबर में से कट ऑफ होती है। 200 नंबर टीयर वन के, टीयर टू के दो पेपर इंग्लिश और मैथ के 400 नंबर, और 200 नंबर आपका क्या होता है एओ पोस्ट की जो एग्जाम होता है। <clears throat> अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे लिस्ट टू देखोगे, ये जेएसओ पोस्ट के लिए इसकी कट ऑफ कम गई है। यूआर कैटेगरी की आपकी अनरिजर्व कैटेगरी से 488 मार्क्स कट ऑफ गई है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की 457, ओबीसी कैटेगरी की, एससी एसटी कैटेगरी की और अदर कैटेगरी की यहाँ पे कट ऑफ है। अगर मैं यहाँ पे आगे बात करता हूँ, इसके बाद बारी आती है उन पोस्ट की, जैसे income tax inspector, excise inspector, examiner, tax assistant, जितनी भी बाकी सारी पोस्ट है उनकी कट ऑफ कितनी गई है। आप देखोगे अनरिजर्व कैटेगरी से 600 नंबर में से कट ऑफ है, ध्यान रखना ये अभी, ठीक है, टीयर थ्री के मार्क्स नहीं जुड़े अभी इसमें। 600 नंबर में से जो कट ऑफ गई है वो गई है अनरिजर्व कैटेगरी की 528 नंबर, और टोटल जो एस्पिरेंट्स है जो क्वालिफाई कर रहे हैं वो है मेरे पास तिरालीस हजार पांच सौ इकतीस कैंडिडेट्स। ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ इतनी है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की इतनी, ओबीसी कैटेगरी की इतनी, एससी एसटी कैटेगरी की इतनी इतनी कट ऑफ गई है। तो आप देखोगे यहाँ पे जो हमारी लिस्ट वन और लिस्ट टू है, ठीक है, जो जिसमें कट ऑफ हमारी 800 नंबर में से थी, ये वाली जो कट ऑफ है ये 600 नंबर में से इसकी ज्यादा एज कंपेयर टू उन पोस्ट से। ठीक, यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी की 528 नंबर कट ऑफ गई है, बाकी सभी कैटेगरीज की आप देख सकते हो कितनी कितनी कट ऑफ जा रही है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की चार सौ छियासठ नंबर गई है, बहुत कम है अनरिजर्व कैटेगरी से। अगर मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करूं, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी से बहुत कम है। इतनी कम कट ऑफ पहली बार हुआ है, कितना ज्यादा गैप देखने को मिला है कट ऑफ के अंदर। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो जो फाइनल आंसर की आने वाली है वो आपकी अट्ठाईस तारीख को आएगी, और उसके बाद अभी यहाँ पे टीयर टू और टीयर टू के जो भी मार्क्स होंगे इन्होंने अभी नहीं बताए हैं, ठीक है। टीयर टू के मार्क्स अपलोड होंगे वेबसाइट पे टीयर थ्री के मार्क्स के साथ, टीयर थ्री का जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। तो इन्हें कम से कम डेट देनी चाहिए थी कि टीयर थ्री का रिजल्ट कब डिक्लेयर हुआ, तो देखते हैं क्या होता है। अब मैं एक बार आपको कंपेयर करके बता देता हूँ 2018 और 2019 की कट ऑफ को लिस्ट थ्री की, ठीक है। 2018 में जो कट ऑफ गई थी 600 नंबर में से वो 433 नंबर गई थी, और 2019 के अंदर जो कट ऑफ गई है वो 528 नंबर गई है अनरिजर्व कैटेगरी से। अगर मैं अदर कैटेगरीज की भी देखता हूँ तो आप किसी भी कैटेगरी का कंपेयर कर लो, यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी की मेरे पास 2018 में 400 नंबर कट ऑफ गई थी, इस बार 478 नंबर गई है, 80 नंबर ज्यादा कट ऑफ। एससी कैटेगरी की तीन सौ चौवन कट ऑफ गई थी, इस बार एससी कैटेगरी की तीन सौ चौंतीस नंबर कट ऑफ गई है, एससी कैटेगरी की कट ऑफ में डिक्रीज देखने को मिला है। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे एसटी कैटेगरी की पिछली बार 527 नंबर, सॉरी ये तीन सौ चौवन थी, ये तीन सौ चार सौ चौंतीस है, तो काफी बढ़ गई है। और एसटी कैटेगरी भी कट ऑफ यहाँ पे काफी ज्यादा हमारी बढ़ गई है, लगभग अस्सी अस्सी नंबर से सारी कट ऑफ बढ़ी है हमारी, और यूआर कैटेगरी की तो हमारी कट ऑफ लगभग नब्बे नंबर से बढ़ गई है। तो this is the change that we see 2018 से 2019 में, because of less vacancies, more competition और unexpected paper of tier two. मतलब अलग अलग वेरिएशंस थे ना पेपर में, जो 18 तारीख का पेपर था वो इजी आ गया था, 15-16 का डिफिकल्ट आ रहा था, तो नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन इस बार बड़े खतरनाक तरीके से हुआ होगा, जैसे हमने एक्सपेक्ट किया है, हो सकता है उससे भी थोड़ा और खतरनाक तरीके से नॉर्मलाइजेशन हुआ हो। तो फाइनली जब मार्क्स आएंगे तभी सारी चीजें क्लियर होंगी, नॉर्मलाइजेशन में किसको कितने मार्क्स मिले हैं। बाकी आप एक चीज चेक कर सकते हो, आप लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हो। जैसे तिरालीस हजार लोग हैं ना जो लिस्ट थ्री में क्वालिफाई कर रहे हैं, तो आप अपना लिस्ट में जाके नाम चेक करो कि आप एग्जाम को क्लियर कर पाए हो या एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाए हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक्स दे दूंगा लिस्ट के, अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिले तो Telegram चैनल पर तो मिल ही जाएंगे, वरना SSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे, रिजल्ट कॉर्नर में आपको सारे के सारे नाम दिख जाएंगे। बाकी इसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन भी करेंगे बाद में, फिलहाल तो मैं वीडियो को इतना ही छोड़ता हूँ। जिन लोगों का नाम है लिस्ट में, सबसे पहले तो उन सभी लोगों को कंग्रेचुलेशंस, और जो इस बार नहीं कर पाए हैं तो आने वाले एग्जाम्स के लिए आप बहुत अच्छे से तैयारी करते रह सकते हो, अपनी तैयारी करते रहो। अब ज़्यादा कुछ मैं बोल भी नहीं सकता यहाँ पे, फिलहाल मैं भी थोड़ा शौक में ही हूँ कट ऑफ देखने के बाद, इतनी अच्छी कट ऑफ गई है यहाँ पे, इतनी हाई कट ऑफ गई है। सो, कुछ अनाउंसमेंट है, अनअकैडमी पे फ्री मॉक टेस्ट लिया जा रहा है, ऑल इंडिया लेवल पे फ्री है, सभी लोग दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा आपको, वहां पे मॉक टेस्ट दो, अलग अलग प्राइजेस भी मिलेंगे आपको, प्राइजेस किस तरह से मिलेंगे वो भी, वो भी बता दूंगा। 21 तारीख को मॉक टेस्ट होगा आपका 12 बजे, ठीक है। एनरोल कोड RB10 use कर लेना, जिससे कि आप वो मॉक टेस्ट दे पाओ। इसमें एनरोल करना जरूरी है। जो प्राइजेस होंगे कुछ इस तरह से, अनअकैडमी के जो सब्सक्रिप्शन है उन्हीं में आपको डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपकी अच्छी रैंक एक से तीन आती है तो हंड्रेड परसेंट ऑफ है सब्सक्रिप्शन पे, चार से दस रैंक पे पचहत्तर परसेंट का ऑफ है, ग्यारह से पचास रैंक पे पचास परसेंट, और इक्यावन से 500 रैंक तक आपको 25% का ऑफ मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी, सॉरी स्कॉलरशिप ये इसी फॉर्म में मिलेगी। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो मॉक टेस्ट होगा उसका एनालिसिस भी टॉप एजुकेटर्स के द्वारा कराया जाएगा, लाइव मॉक होगा, ऐसा नहीं है कि आप बाद में दे सकते हो। 12 बजे मॉक स्टार्ट होगा, 12 से 1 बजे तक ही है, तो जो आपकी रैंकिंग डिसाइड की जाएगी वो इसी टाइम पे की जाएगी, तो इस टाइम आपको मॉक में अपीयर होना पड़ेगा। तो आप रजिस्टर कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल करके आप उसमें रजिस्टर कर सकते हो। तो रजिस्टर कर लेना अगर cgl chsl 2020 एग्जाम आपको देना है, तो काफी हेल्पफुल वो टेस्ट सीरीज आपके लिए रहेगी। बाकी अनअकैडमी से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप R B ten referral code use करके तैयारी कर सकते हो। बहुत सारी फ्री क्लासेस मेरी 90 प्लस फ्री क्लासेस आपको अनअकैडमी में मिल जाएंगी, वो सारी क्लासेस देख सकते हो। ठीक है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हो तो वहाँ पे तैयारी होती ही रहती है, ऑल्दो आज रिजल्ट का टाइम है। ठीक है, बाकी मेरा कोर्स भी अनअकैडमी पे अवेलेबल है, आप उससे भी अपनी तैयारी करना चाहो तो वो कर सकते हो। डेली लाइव क्लासेस भी होती हैं, अलग अलग एजुकेटर्स के अलग अलग बैचेस आते रहते हैं, तो वो आप देख सकते हो। बाकी कट ऑफ बहुत अच्छी गई है, लिस्ट में नाम चेक करो, अगर नाम आ गया तो जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ। ठीक है, और अपना रो स्कोर भी डाल देना, थोड़ा आइडिया लग जाएगा कितने किस शिफ्ट में कितने कितने मार्क्स बढ़े होंगे। ठीक, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे यहीं लेता हूँ। Bye bye, take care and जय हिंद।